अगर आप एक नीट एस्पिरेंट हो और अब तक आपने उतना कुछ नहीं पढ़ा है और आप चाहते हो कि आपका किसी भी तरह Qualify marks आ जाए और आपका कोई कॉलेज में किसी कोर्स में आपका एडमिशन हो जाए, तो इस video में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ वो तरीका जिसको अगर आप फॉलो करते हैं, अच्छे से फॉलो करते हैं, तो आपका मैक्सिमम चांस है कि आप Qualify marks पा लो। यहाँ पे Qualify marks मतलब ढाई सौ से साढ़े तीन सौ नंबर तक आप पा सकते हो, उससे ज़्यादा भी पा सकते हो, डिपेंड करता है आपके एफर्ट्स के ऊपर। यहाँ पे जितने भी दिन बचे हैं, अगर पंद्रह दिन बचे हैं तो पंद्रह दिन में जो है आपको डेफिनेटली कंसिस्टेंट रहना है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं या फिर वार्निंग दे दूं कि इस video में मैं आप लोग के साथ कोई शॉर्टकट ट्रिक या फिर आपको कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में नहीं बताऊंगा, लेकिन इस video में जो है मैं आपको स्मार्ट तरीका बताऊंगा जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो है Qualify marks डेफिनेटली आएगा। सो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है अभी जितने भी दिन बचे हैं इन दोनों में आपको definitely thirteen to fourteen hours study करना ज़रूरी है। अगर आप उससे लेस करोगे तो लेस मार्क्स पाओगे, लेकिन यह आपके ऊपर टोटली डिपेंडेड है। तो आपको मैक्सिमम जितना स्टडी कर सको उतना करना है। तो अगर आप टाइम टेबल के ऊपर video चाहते हो तो मैं ऑलरेडी एक video बना चुका हूँ जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप फॉलो कर सकते हो उस टाइम टेबल को। ओके, तो चलिए अब मेन video की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, आपके पास टोटल अभी तीन सब्जेक्ट है, physics, chemistry and biology. Biology easy and plus point वाला सब्जेक्ट है और ज़्यादातर स्टूडेंट को बायोलॉजी पढ़ने में दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे आपका भी बायोलॉजी प्लस पॉइंट सब्जेक्ट होगा और आपका फोकस्ड सब्जेक्ट होगा, यानी कि आप बायोलॉजी में ज़्यादा टाइम देने वाले हो। अब बात आती है कि बायोलॉजी को आपको पढ़ना कैसे है। तो बायोलॉजी आपको रटना नहीं है या फिर आपको याद करने की कोशिश नहीं करना है। यहाँ पे आपको कोशिश ये करना है कि बायोलॉजी को समझो, लेकिन यहाँ पे आपका टारगेट ये रहना चाहिए कि कोई भी एक चैप्टर, जितने भी चैप्टर आप पढ़ोगे उन सब चैप्टर को जो है आप मिनिमम फाइव टू सिक्स टाइम आप रिवीजन करो। रिवीजन यानी कि आप रीडिंग करो। आपको स्टार्टिंग में जब भी स्टडी करोगे तब आपको सोचना है कि आप एक बुक पढ़ रहे हो जिसको आप रीडिंग करने वाले हो, ना आपको याद करना है ना आपको रटना है, रीड करना है। जैसे आप कोई भी एक कहानी पढ़ रहे हो उस टाइप से आपको रीड मारना है। लेकिन यहाँ पे रीडिंग करते हो ये बात का ध्यान में रखना है कि आपने ऐसे बहुत सारे हाईलाइटेड पॉइंट्स रखे होंगे या फिर आपने ऐसे बहुत सारे टॉपिक जो है हाईलाइट कर रखे होंगे, तो उन सबको अच्छे से रिवीजन मारना है। तो यहाँ पे आपको कोई भी चैप्टर को फाइव टू सिक्स टाइम आपको रीडिंग मारना है। अब रीडिंग मारने से क्या होगा, अगर आप कोई भी चीज़ को बार बार करते हो ना तो वो चीज़ जो है स्टेप बाय स्टेप सब कुछ हम लोग को याद रहने लगता है। और बायोलॉजी ऐसा ही सब्जेक्ट है, आपको समझना है और रीड मारना है तो आपका ऑटोमेटिक माइंड में बैठ जाएगा। जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तब आपको जो है हर एक क्वेश्चन का आंसर डेफिनेटली आने लगेगा। और ये बात का आपको ध्यान में रखना है कि सबसे पहले आपको हाई वेटेज टाइप चैप्टर्स ही सेलेक्ट करना है, यानी कि हाई वेटेज टाइप चैप्टर से आप स्टार्ट करोगे। अब हाई वेटेज टाइप चैप्टर्स आपको कहाँ से मिलेगा, गूगल में सर्च मारोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे वेबसाइट का रिकमेंड आ जाएगा जो कि आपको हाई वेटेज चैप्टर्स का आपको लिस्ट दे दिया होगा। तो यहाँ पे आप उन सबको फॉलो करके आप स्टडी स्टार्ट कर सकते हो अभी से। अभी जितने भी दिन बचे हैं इन डेज में अगर आप जो मैं तरीका बता रहा हूँ उसको अगर आप फोकस करते हो, फॉलो करते हो, तो आपका डेफिनेटली चांसेस है कि 280 से 300 मार्क्स तक आप बायोलॉजी से सिर्फ पा सकते हो। तो यहाँ पे तो आपका जो है Qualify marks आ जाएगा। लेकिन आपको पढ़ना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करना है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से फॉलो करना है। अगर आप नहीं पढ़ोगे, बस आप सोच रहे हो कि आपको इंपॉर्टेंट या फिर शॉर्टकट ट्रिक से अगर पढ़ोगे तो कोई भी चीज़ का शॉर्टकट ट्रिक या फिर इंपॉर्टेंट बोल के कुछ नहीं होता है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है, कुछ भी चेंजेस आ सकते हैं। आगे और भी पॉइंट है जिसको मैं आपको अच्छे से बताने वाला हूँ, हर एक पॉइंट को आप अच्छे से समझने की कोशिश करो। तो यहाँ पे आपको बायोलॉजी जस्ट ऐसे ही रीडिंग करना है, लेकिन यहाँ पे और भी आपको हेल्प मिलेगा जब आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर को करोगे। यहाँ पे आप फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को ज़्यादा फोकस्ड करना है। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर अगर आप कर लेते हो ना तो आपको जो है क्वेश्चन टाइप समझ में आएगा, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे सब कुछ समझ में आ जाएगा। और बहुत बार जो है क्वेश्चन रिपीट होता है, तो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन यानी कि मिनिमम आपको 12 ईयर्स का करना है। वहाँ से आप जितने भी क्वेश्चन करोगे ना, क्वेश्चन मतलब आप देखोगे क्वेश्चंस को, वहाँ पे आंसर्स आप देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कितने क्वेश्चन आए हैं और कितना क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आप अच्छे से कर लेते हो ना तो आप जो है ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हो। सो अब मैं बात करता हूँ कि आपको फिजिक्स एंड केमिस्ट्री कैसे स्टडी करना है। तो फिजिक्स केमिस्ट्री स्टडी स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो आपको जो है शॉर्ट लिस्ट कर लेना है कुछ ऐसे चैप्टर्स जो चैप्टर्स इजी एंड शॉर्ट होगा। तो आपको 5 से 6 या फिर 7 चैप्टर्स का आपको जो है लिस्ट बना लेना है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में से, क्योंकि आप फुल सिलेबस को अभी कंप्लीट नहीं कर सकते, कुछ दिन है। दैट्स वाई आपको जो है ऐसे चैप्टर्स को आपको चूज कर लेना है जिनको आप 15 दिन के अंदर पढ़ सको और आप कंप्लीट करने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो ये आपको सबसे पहले तो कर लेना है। उसके साथ साथ आपको जो है फिजिक्स के लिए यूनिट्स एंड फार्मूलाज का आपको जो है लिस्ट बना लेना है और उसको अच्छे से याद कर लेना है। उसके बाद केमिस्ट्री में से इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक में से आपको जो है एलिमेंट्स एंड आपको नेम रिएक्शन का आपको अच्छे से लिस्ट बना लेना है और उसको अच्छे से याद कर लेना है। और केमिस्ट्री में से फिजिकल केमिस्ट्री को इग्नोर करोगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री ज़्यादातर स्टूडेंट के लिए दिक्कत हो जाती है। तो आपको जो है सबसे पहले तो ये कर लेना है। उसके बाद जो है फिजिक्स से रिलेटेड, फार्मूला से रिलेटेड आपको जो है थ्योरीज देखना है। थ्योरीज आपको अच्छे से समझ लेना है। आप जो भी शॉर्ट चैप्टर्स चूज किए हो फार्मूला से रिलेटेड थ्योरीज जो है आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो आप क्वेश्चंस को आराम से सॉल्व कर पाओगे। और ये बात का आपको ध्यान में रखना है कि जब भी आप फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री स्टडी करो तो आप लिख लिख के करो। लिख लिख के करने से क्या है कि आपके माइंड में अच्छे से बैठ जाएगा और उस चीज़ को आप भूलोगे नहीं और उसका प्रोसेस आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा। तो अगर आप एक दो बार उस चीज़ को कर लेते हो तो आपके माइंड में बैठ जाएगा, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर पाओगे। और यहाँ पे आपका सबसे बड़ा हेल्प करेगा प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर। आपको जो है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर को डेफिनेटली करना है। लास्ट 12 ईयर्स का अगर आप कर लेते हो और आप वहाँ से सॉल्यूशंस देख लेते हो तो आपको समझ में आ जाएगा, उसी से क्वेश्चन रिपीट होगा तो आप आराम से जो है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में से 50-60 मार्क्स उठा सकते हो। यानी कि फिजिक्स में 50, केमिस्ट्री में 50 अगर ले लेते हो तो आपका जो 100 मार्क्स ऐसे ही आ जाता है। और बायोलॉजी में अगर आपका 250 मार्क्स आ जाते हैं तो आप यहीं पे 350 मार्क्स आराम से पा सकते हो। लेकिन यहाँ पे कंडीशंस यही है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंसंट्रेट होकर स्टडी करना है और ज़्यादा टाइम आपको जो है स्टडी में देना है जितने भी दिन बचे हैं, क्योंकि अगर आप कुछ दिन मेहनत कर लेते हो तो हो सकता है कि आपका कहीं पे सिलेक्शन हो जाए, यानी कि कोई कॉलेज में आप कोई भी कोर्स में आप एडमिशन ले पाओ। दैट्स वाई आपको जो अभी ज़्यादा से ज़्यादा फोकस्ड होकर स्टडी करना है जितने भी दिन है। ओके, तो बायोलॉजी में भी आपको जो है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो आपका जो है ये प्रोसेस अगर आप फॉलो करते हो तो आपका डेफिनेटली चांस है कि ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स पाओ। तो आपको बस ये करना है। यहाँ पे आपको कोई शॉर्टकट ट्रिक या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर फोकस करने से पहले इन सब चीज़ों को करो, बेहतर होगा और इसी से जो है आपका मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा आएगा। तो बस यही तरीका आपको मैं बताने वाला था, बस इन चीज़ों को आप फॉलो करो। होप्स हो कि आपको समझ में आ गई होगी। इनकेस अगर आपका कोई कन्फ्यूजन होता है या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूँगा अगर आपको कहीं पर समझ ना आया हो। अगर आपको वीडियो से हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर दें और दोस्तों के साथ। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए, नीचे रेड कलर का बटन है उसे ज़रूर दबा दें और उसके बगल में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।